हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और आप देख रहे हैं Carewell pharma. तो आज हम यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं अपनी यूनिट थर्ड pharmacognosy की, जो हमारी b pharmacy 4th semester का एक सब्जेक्ट है। और बात करें तो हमारी यूनिट का नाम क्या है, plant tissue culture. तो आज हम सारा कुछ जो है इसके बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले हम Syllabus की बात करते हैं कि इसमें आखिर हम पढ़ने क्या वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर plant tissue culture होता क्या है, आखिर ये चीज़ ही क्या आपके लिए थोड़ा सा नया कंसेप्ट है हमारे इसमें pharmacognosy में, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम यहाँ पर देखने वाले हैं इसके कुछ हिस्टोरिकल डेवलपमेंट की, इसकी हिस्ट्री क्या रही है, इतिहास क्या रहा है, कैसे क्या होता था। फिर इसमें हम एक और टॉपिक आज की वीडियो में देखेंगे, वो हमारा रहेगा growth एंड their maintenance. यानी कि हम सिंपल बोलें तो एक one of the most important topic है हमारे plant tissue culture का कि आखिर इसको हम करते कैसे हैं, मेथड क्या है, पूरा का पूरा procedure क्या है plant tissue culture का। ये एक टेक्निक होती है, तो वो आखिर हम कैसे परफॉर्म करते हैं। तो ये वाला जो है मेन टॉपिक आप समझेंगे। फिर हम जो नेक्स्ट वीडियो अपनी लेकर आएंगे उसमें हम समझेंगे टाइप्स ऑफ कल्चर और Nutritional requirement, और उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होंगे उसमें हम एप्लीकेशन और एडिबल वैक्सीन के बारे में समझेंगे। तो हमारी लगभग तीन या चार लेक्चर में ये वाली हमारी जो यूनिट होगी ये हमारी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए तो इसको कुछ इस तरह समझते हैं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि जो हमारे प्लांट्स पौधे होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, ये हमारे कहाँ पर उगते हैं, कहाँ पर ये हमारे पाए जाते हैं। सिंपल सी बात है, आप कहोगे जंगलों में। जब अगर मैं सिंपल पूछूं कहाँ, तो आप क्या कहोगे, एक ज़मीन पर, यानी कि कोई मिट्टी के अंदर ये चीज़ें हमारी पाई जाती हैं। कोई भी हमारा प्लांट हो गया, पेड़ हो गया, पौधे हो गए, छोटे छोटे स्माइल हो गए, सभी चीज़ों को हमें क्या चाहिए, मिट्टी चाहिए, सॉइल चाहिए। ये हमारा सिंपल क्या होता है, पेड़ पौधे पाए जाते हैं। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि हम कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं जिसको हम ऐसे उगा सकते हैं जहाँ पर हमको मिट्टी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, तब थोड़ा सा अजीब लगेगा ना, क्योंकि भाई हम ये जानते हैं कि भाई अगर हमको खेती करनी है, हमको अगर प्लांट पौधे चाहिए तो हमको क्या चाहिए, ज़मीन चाहिए, चाहिए ना। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि हम बिना ज़मीन के भी, बिना सॉइल के भी हम क्या कर सकते हैं, प्लांट्स को ग्रो करा सकते हैं और एकदम अच्छा सा ग्रो करा सकते हैं जिससे हम उसका यूज भी कर सकते हैं, मेडिसिनल प्लांट्स का यूज भी कर सकते हैं, तो आपको कैसा लगेगा? थोड़ा सा अजीब लगेगा ना, लेकिन हाँ फ्रेंड, यही हमारी एक्चुअल में टेक्निक होती है plant tissue culture. यहाँ पर हम क्या करते हैं कि हम आर्टिफिशियल तरीके से, यानी कि कुछ अलग, यानी कि जो ये हमारा नेचुरल तरीका है कि हम सॉइल मिट्टी में हमने कोई बीज लगा दिया, धीरे धीरे वो हमारा पेड़ बन जाएगा, पौधा बन जाएगा। लेकिन हम इससे कुछ हटकर कुछ आर्टिफिशियल तरीके से हम क्या करते हैं, प्लांट्स को ग्रो कराते हैं, प्लांट्स को उगाते हैं। तो यही हमारी टेक्निक क्या कहलाती है, plant tissue culture. अब अगर आप अब अगर आपको याद हो तो जैसे हमने माइक्रोबायोलॉजी पढ़ी थी 3rd semester में, मैंने अच्छे से सारा कुछ आपको कराया था, तो उसमें एक हमारा था बैक्टीरिया वाला कल्चर था। तो उसमें हम क्या कर रहे थे, बैक्टीरिया कल्चर, एनिमल कल्चर दोनों हमने पढ़े थे। तो उसमें हम क्या कर रहे थे कि उसमें हम आर्टिफिशियल तरीके से, यानी कि जिसको हम लोगों ने ह्यूमंस ने खुद बनाया है, उस तरीके से हम क्या कर रहे थे, एनिमल को ग्रो करा रहे थे, एनिमल के पार्ट को ग्रो करा रहे थे। उधर हम बैक्टीरिया को ग्रो करा रहे थे। क्यों करा रहे थे? जिससे हम उसका यूज़ कर सकें। सेम यहाँ पर है कि यहाँ हम क्या कर रहे हैं, प्लांट्स को ग्रो करा रहे हैं आर्टिफिशियल तरीके से, जिससे हम उस प्लांट्स का यूज़ कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, अब सवाल आता है कि आखिर हम ये कर कैसे सकते हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि जो हमारा सॉइल है, मिट्टी है, जिसमें हमारा जो प्लांट्स है वो ग्रो कर रहा है, क्यों करता है, वजह क्या होती है उसके पीछे? क्या वजह होती है कि हमारा जो सॉइल है उसमें हमको सारी ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो एक प्लांट को ग्रो करने के लिए चाहिए। जैसे हमारा पानी होगा तो भाई वो सॉइल को कहाँ से, प्लांट्स को कहाँ से मिलेगा, नीचे से रूट के थ्रू मिलता है, वाटर वगैरह सारी चीज़ें उसको यहाँ से मिलेंगी मिट्टी से। न्यूट्रिएंट्स हो गए और जितनी भी हमारी इसेंशियल चीज़ें हैं सारी हमको क्या होती हैं, हमारी सॉइल से मिलती हैं। और कुछ हमारी जैसे लाइट वगैरह हो गई वो हमको कहाँ मिलती हैं, ऊपर से मिलती है, जो लीव्स के द्वारा प्लांट्स लेते हैं। तो ये मतलब एक जनरल बता रहा हूँ, बाकी कुछ कुछ का अलग हो सकता है। एक जनरल हमारा ये चीज़ें होती हैं कि हमको जो मोस्ट ऑफ द थिंग्स होती हैं वो हमें कहाँ मिलती हैं, प्लांट्स को मिलती हैं सॉइल से, और बाकी कुछ बातें सनलाइट से मिलती हैं, ये सारी चीज़ें। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि मैंने एक ये ले लो, एक मैंने कोई जार ले लिया कुछ भी, और अगर मैं उसमें ये सारी चीज़ें यहाँ पर डाल दूँ, इसके अंदर यहाँ पर मिक्स कर दूँ, तो क्या हमारा प्लांट ग्रो कर सकता है? चांस तो है, क्योंकि भाई प्लांट्स को तो ये चीज़ें चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए समझो कि मान लो कि मान लो चार दोस्त हैं और चार दोस्त एक मतलब कहीं पर रहने लगे, अभी बाहर गए पढ़ने के लिए गए, इलाहाबाद किसी कोटा वोटा कहीं भी गए, तो वो रहने लग गए पीजी में कहीं पर रह के। अब खाने के लिए वो क्या जाते थे, मैस में जाते थे, वहाँ जाके वो खाना पीना खाते थे। सिंपल सी बात है, क्योंकि बॉडी को क्या चाहिए, खाना चाहिए, तभी बॉडी क्या करेगी, काम करेगी, परफॉर्म करेगी। अब वहीं पर क्या हुआ, एक दोस्त ने सोचा कि रुपये ज़्यादा लगते तो क्यों ना हम खुद ही खाना बना लें। तो बताओ इस बात से बॉडी को हमारा कोई इनकार होगा? हमारी बॉडी बोलेगी भाई बॉडी को क्या चाहिए, बॉडी को चाहिए खाना। अब वो खाना चाहे मैस से आए, चाहे किसी के घर से आए, चाहे वो खुद घर पे बनाए, बस बॉडी को खाना चाहिए। खाना मिलेगा तो बॉडी एकदम अच्छे से काम करेगी। सेम क्राइटेरिया यहाँ पर है कि सॉइल जो हमारा प्लांट उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए ये सारी चीज़ें ग्रो करने के लिए। अब ये चीज़ें उसे चाहे मिट्टी से मिले, चाहे हम उसको आर्टिफिशियल तरीके से दें, बस उसको चाहिए। और ये चीज़ें अगर उसको मिल जाएंगी तो वो क्या होगा, अच्छे से ग्रो करने लगेगा। तो बस यही काम हम यहाँ करते हैं कि हम क्या करते हैं, एक अलग सा यहाँ पर एक न्यूट्रिशिएंट मीडियम बनाते हैं। और उस न्यूट्रिशन मीडियम में हम क्या करते हैं कि जितनी भी इसेंशियल चीज़ें होती हैं जो हम प्लांट को चाहिए होती है वो सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद उसको ऊपर से सनलाइट वगैरह, मतलब जो भी उसको चाहिए होता है सारी चीज़ें हम उसके लिए प्रोवाइड कर देते हैं, एक अलग ही दुनिया बना देते हैं उस प्लांट की। और उसके बाद वो उसमें डाल दिया जाता है उसका कोई भी पार्ट। ऐसा नहीं है यहाँ पर कि केवल सीड होगा, हम प्लांट्स का कोई भी एक छोटा सा भी पार्ट उठाएंगे और उसको हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद उसको जितनी चीज़ यहाँ चाहिए उस चीज़ हम यहाँ पर उसको प्रोवाइड करते हैं, जिससे क्या होता है वो धीरे धीरे इसी के अंदर ग्रो करने लग जाता है। और यही हमारी चीज़ कहलाती है plant tissue culture, यानी कि आर्टिफिशियल तरीके से हमने क्या किया, एक प्लांट को यहाँ पर ग्रो करा दिया। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे बेसिकली क्या होता है हमारा plant tissue culture. अब दो चार बातें और समझ लो। अब जैसे मान लो कोई हमारे ये प्लांट है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम पूरा का पूरा प्लांट ही लेंगे, हम इसका कोई भी एक पार्ट ले सकते हैं, चाहे इसकी लीव्स हो, चाहे इसका स्टेम हो, चाहे इसकी रूट हो। हमने कोई भी एक पार्ट लिया और उस पार्ट को लेकर हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे और वो हमारा ग्रो करने लगेगा। अब आपको एक बात बता दूं, जो हम इसका पार्ट लेंगे ग्रो कराने के लिए, मान लो हमने इसकी एक पत्ती ले ली, यहाँ पर लीफ ले ली हमने, तो जो हम लीफ ले रहे हैं यहाँ पर एक पत्ती, वो हमारी क्या कहलाती है, एक्स प्लांट कहलाती है। अगर इस वर्ड से समझोगे तो क्या है, प्लांट का एक्स पार्ट, यानी कि अब अपने लीफ इस प्लांट से ले ली तो इस प्लांट का एक्स पार्ट हो गया। सुना होगा ना X B F, X B F, यानी क्या होता है वो चीज़ों को हम अब छोड़ चुके हैं, उसका हमारा हिस्सा नहीं रहा। तो ये एक्स प्लांट का मतलब क्या है कि ये चीज़ क्या करते हैं कि इस प्लांट को छोड़ चुकी है, तो ये इसका एक्स प्लांट हो गया। ये लीफ यहाँ ले ली, अब इस लीफ को हम यहाँ पर डालेंगे और इससे हमको पूरा का पूरा प्लांट ही मिल जाएगा। थोड़ा सा कन्फ्यूज लग रहा है ना, तो ये चीज़ें हमारी होती हैं इसके अंदर, इसको हम आगे और ज़्यादा अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो अभी आप चीज़ों को समझ गए, ये हमारा एक्सप्लांट होता है, यानी कि जो पार्ट हम लेते हैं जिसको हम यहाँ पर डालेंगे न्यूट्रिशन मीडिया में और वो हमारा ग्रो करेगा, वो हमारा एक्सप्लांट कहलाता है। ये हमारा न्यूट्रिशन मीडिया हो गया। अब हम थोड़ा नोट्स के बेस पे समझ लेते हैं। तो जो हमारी plant tissue culture यानी कि पीटीसी है वो क्या है, एक इन विट्रो टेक्निक है। बस इतना यहाँ अलग है। इन विट्रो का मतलब क्या होता है, जैसे अगर मैं बोलूँ इन वीवो होता है कि मान लो इस प्लांट है ना, इस प्लांट के अंदर ही कोई और रिएक्शन हो रही है तो वो इन वीवो हो गई, और इस प्लांट के बाहर कोई चीज़ हो रही है तो वो हमारी इन विट्रो हो गई। अब हम बाहर ही तो कर रहे हैं, हमने क्या किया, इसका एक पार्ट ले लिया, हम अलग ही दुनिया में यहाँ पर बना के कर रहे हैं, तो ये इन विट्रो हो जाएगी। सिंपल सी बात है। और इसमें हम करते क्या है, इन विट्रो टेक्निक भाई क्लोनिंग ऑफ प्लांट, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, एक प्लांट से उसी के जैसा दूसरा प्लांट एक डेवलप कर रहे हैं। तो एक तरह से क्लोन बनाना हो गया ना, क्लोन मतलब कॉपी करना, सिंपल सी चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। जैसे यहाँ देखो डायग्राम में एक हमने ये पेरेंट सेल ले लिया, इसके हमने एक लीफ ले ली, उसको हमने यहाँ से डाला न्यूट्रिशन मीडिया में, एक्स प्लांट हो गया हमारे ये। उसके बाद हमने इस पर सारी चीज़ें दी, फिर हमने यहाँ पर अपना प्रोसीजर फॉलो किया और ये चीज़ हमारी क्या हो जाएगी, एक न्यू प्लांट में यहाँ पर डेवलप हो जाएगी इसमें से निकल के। सिंपल सी बात है। अब हम देख लेते हैं कुछ एडवांटेज या इंपॉर्टेंस, क्यों आखिर क्यों हमें इसकी जरूरत होती है। पहली बात यह है कि इससे हम क्या कर सकते हैं भाई, वहाँ पर आपको ढूंढने पड़ेंगे सारी चीज़, यहाँ आपको जो प्लांट चाहिए आप उसको इस तरह से उगा सकते हैं, उसको आप ग्रोथ करा सकते हैं। मतलब सिंपल है कि आपको यहाँ पर डिजायर्ड मेडिसिनल प्लांट मिलेगा। दूसरा यहाँ पर क्या है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट होता है, यानी कि जो आपने किया ना ये वाला आपको यही मिलेगा। तो ये जेनेटिक वाला भी सीन होगा कि आपको ऐसा नहीं है बदल गया प्लांट या कुछ हो गया, आपको जेनेटिकली सेम मिल रहा है। उसके बाद हम ये वाली टेक्निक से क्या कर सकते हैं, मान लो कोई हमारा ऐसा प्लांट है जो बेचारा मर गया, एक उसका एक दो पार्ट ही बचा, मान लो उसकी पत्तियां जिंदा बची या उसकी सिर्फ जड़ बची। आपने देखा हो ना कुछ कुछ पेड़ पौधे जो बिल्कुल केवल जड़ रह जाती है, किसी का कुछ पार्ट रह जाता है, तो हम उसी पार्ट की मदद से हम उस प्लांट को दोबारा से डेवलप कर सकते हैं। ये हमारी इसका बहुत अच्छा प्रॉफिट है पीटीसी का, ठीक है। सिंपल आप इतना समझ गए। कौन कौन से पार्ट से हम डेवलप कर सकते हैं, तो सीड हो गए, उसकी एम्ब्रो हो गया, रूट टिप हो गया यानी कि जड़ वाला भाग, सूट टिप यानी कि ऊपर वाला पूरा एरिया हो गया, पोलन ग्रेन्स हो गए, पौधों में जो पोलन ग्रेन्स होते हैं जो रिप्रोडक्शन के काम आते हैं, ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद हम इसमें डिसीज फ्री प्लांट यानी कि इसको हम क्या करेंगे, असेप्टिक एरिया में करते हैं, यहाँ पर एक भी फ्री ऑफ माइक्रोब्स होता है। तो ये वाली जो चीज़ें हमको मिलती हैं एकदम हमको क्या मिलती हैं, फ्री ऑफ माइक्रोब्स मिलती हैं, यानी कि हम कह सकते हैं एकदम असेप्टिकली मिलती हैं सारी की सारी चीज़ें, यानी कि उसमें कोई भी डिसीज वगैरह नहीं होगी। एग्जैक्ट कॉपी होती है, यानी कि जो इधर कॉपी मतलब सेम का देखो यहाँ से हमने बनाया तो हमको सेम ऐसा प्लांट यहाँ पर मिल गया। उसके बाद ये टेक्निक हमारी प्राइमरी और सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स बनाने के भी काम आती है। तो ये मैंने बताया कि मान लो एक प्लांट हमने बनाया, उस प्लांट से हम एक और चीज़ बना रहे हैं, फिर उससे हम एक और बना रहे हैं, तो ये हमारा सेकेंडरी प्राइमरी मेटाबोलाइट्स हो गया। इनको हम आगे और ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट यूनिट्स में।
तो आप इसका इंपॉर्टेंस समझ गए। अब हमको समझते हैं हिस्टोरिकल डेवलपमेंट, यानी कि इसका क्या इतिहास रहा है, कैसे रहा है। तो वैसे तो ये चीज़ें हमारी लगभग पाँच सौ साल पुरानी है, पचास सौ साल पुरानी है, लेकिन अभी जैसे कुछ दो चार साल डिकेड पहले, यानी कि मान लो अभी कुछ टाइम पहले ही ये ज़्यादा डिमांड में आई ये चीज़, क्योंकि अब आपको पता है सारा कुछ लेटेस्ट हो गया, डेवलपमेंट होने लग गया है, बीमारियां भी तरह तरह की आ रही हैं, कहीं कोई वायरस कमी, हरा पीला नीला सारा कुछ आ रहा है। तो बस इन चक्करों में ये चीज़ें और ज़्यादा डेवलप हो रही हैं कि हम नए नए प्लांट्स को बनाते हैं, उनसे फिर हम दवाइयाँ बनाते हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट यूज़ करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखें तो पहली जो हमारी शुरुआत हुई थी वो किसने की थी, यहाँ पर गॉटलीब होवरलैंड थे हमारे, जिन्होंने नाइनटीन नौ उन्नीस सौ दो में क्या किया था, टेक्निक ये हमारी डेवलप की थी, प्रपोज की थी, पहली बार यूज में की थी। और उन्होंने किया क्या था, एक हमारा यहाँ पर होता है मीजोफिल टिश्यू होता है हमारा, इसका इन्होंने यहाँ पर यूज़ किया था। तो अब ये हिस्ट्री वगैरह तो आपको पता ही है, सब ऐसी होती है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह लिख रखी है, आप बस पढ़ते जाओ किस सन में क्या हुआ, और ऐसे ही करते करते हमारी जो है डेवलपमेंट होती गई। जैसे उन्नीस सौ दो में हमारे यही हमने बताया था, पहले थे इन्होंने इसको पीटीसी को, plant tissue culture को प्रपोज किया था। उन्नीस सौ चार में ये हैनिंग थे, इन्होंने क्या किया, एम्ब्रियो कल्चर को बनाया पहली बार। फिर ये जो टर्म इसमें आएंगे ना, एम्ब्रियो कल्चर, कैला, ये सारे टर्म्स को मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, तो कंफ्यूज नहीं होना। फिर हमारा नाइनटीन नाइन में हमारा कस्टर आए, उन्होंने फ्यूजन सेल का ऑब्जर्वेशन किया। फिर हमारे उन्नीस सौ बाईस में रॉबिन कोटे थे, इन्होंने इन विट्रो कल्टीवेशन किया रूट टिप का, जो हमारे प्लांट के नीचे का हिस्सा है। फिर उन्नीस सौ चौंतीस में वाइट आए, उन्होंने परमानेंट रूट कल्चर किया, यानी कि अब ये एकदम टमाटो का किया था इन्होंने। फिर नाइनटीन थर्टी फोर में हमारे गॉथरेट्स थे, इन्होंने हमारा सेल कल्चर किया किसका, विटामिन बी और ऑक्सीजन का इन्होंने यहाँ पर किया। उन्नीस सौ बयालीस में हमारे फिर इन्होंने किया सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को इन्होंने ऑब्जर्व किया जहाँ पर होते हैं। उन्नीस सौ तिरपन में म्यूर थे, इन्होंने सिंगल सेल कल्चर को डेवलप किया। उन्नीस सौ पचपन में हमारे मोतेस कला थे, इन्होंने हमारा क्या किया, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को प्रोड्यूस किया इन्होंने लिक्विड मीडियम में। इन्होंने देखा कि यहाँ पर वही लिक्विड मीडियम में हमारा मेटाबोलाइट्स हो रहा है। तो ये सारी वही चीज़ें हैं, बस आपको ये थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा, क्योंकि हिस्ट्री तो आपको पता है, समझाने का इतना इतना कुछ नहीं होता, बस आपको ये याद करना होता है। चलिए तो फिर आप हिस्ट्री वगैरह ये आप देख लेना, इसका जो नोट्स होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और जैसे ही हमारी यूनिट कंप्लीट होगी इसके नोट्स आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे। अब एक टर्म आता है हमारा टोटीपोटेंसी, थोड़ा सा अजीब है ना, तो इसका आखिर मतलब क्या चीज़ है जी, ऐसे इसको हम समझते हैं। तो ऐसे समझो कि अगर कोई हमारा प्लांट है ये मान लो, तो अगर ये प्लांट हमारा टोटीपोटेंसी वाला प्लांट होगा तो इसमें क्या होगा कि ये प्लांट में इतनी एबिलिटी होती है, इतनी काबिलियत होती है कि अगर इस प्लांट का हम छोटा सा एक सेल भी उठा लेंगे ना, तो ये सेल, ये एक छोटा सा सेल हमारा क्या करता है, इतनी हिम्मत रखता है, इतनी इसकी काबिलियत है कि ये दोबारा ऐसा प्लांट बनाने में सक्षम हो जाता है, इतना बना सकता है। सिंपल समझना है टोटीपोटेंसी का मतलब, यानी कि एक किसी भी प्लांट सेल की ये एबिलिटी है कि भाई उसका एक सिंगल पार्ट भी हम उठा लें तो उस पार्ट से हम क्या कर सकते हैं, नया प्लांट बना सकते हैं। अब आप समझे जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर हम इसका एक छोटा सा यहाँ से पार्ट भी उठा लेते हैं और इस पार्ट को अगर हम यहाँ न्यूट्रिशन मीडिया में डालते हैं तो वो फिर से एक पूरा का पूरा प्लांट बना देता है।
आपने किया ना कनेक्ट, तो वही चीज़ यहाँ पर है कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये हमारे टोटी पोटेंसी वाले प्लांट्स होते हैं, जितने भी हम जिसकी हम पीटीसी करते हैं, plant tissue culture करते हैं, इसका मतलब क्या है कि ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसका अगर हम छोटा सा हिस्सा भी उठा लेंगे तो उस हिस्से से हम क्या कर सकते हैं, फिर से एक नया प्लांट बना सकते हैं। और जो हमारा plant tissue culture है वो हमारे इसी प्रिंसिपल पे बेस होता है, टोटी पोटेंसी वाले प्रिंसिपल पे। आप समझ गए होंगे, अब सारा क्लियर हो गया होगा। अब हम समझते हैं अपना मेन टॉपिक जो आज का हमारा रहेगा वो क्या है, general procedure involve in PTC, यानी कि जो हमारा plant tissue culture है इसमें आखिर क्या फॉर्मूला है, क्या प्रोसीजर है, कैसे हम किसी एक नए प्लांट को दूसरे प्लांट से बना सकते हैं। तो टोटल यहाँ पर हमारे हमने पाँच छः स्टेप लिए हैं, इसके आगे भी एक दो हैं जिसको मैंने आगे ऐसे लिख रखा है। तो पहला हमारा यहाँ पर आता है स्टेरिलाइजेशन ऑफ ग्लासवेयर, दूसरा हमारा है preparation and sterilization of explant, तीसरा हमारा है production of callus from explant. ये आपको कुछ वर्ड अजीब लग रहे होंगे ना, इन सबको मैं अभी क्लियर करने वाला हूँ। और चौथा हमारे यहाँ आता है प्रोलिफिकेशन ऑफ कल्चर कैलस, फिर हमारा आता है सब कल्चरिंग ऑफ कैलस, फिर हमारा आता है सस्पेंशन कल्चर। तो चलिए फिर यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं अपने प्लांट को बनाना। तो पहला हमारा यहाँ पर स्टेप आता है स्टेरिलाइजेशन ऑफ ग्लासवेयर। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि जो भी आपको सामग्री के लिए जो यंत्र चाहिए, हम कहते हैं ना कोई काम करोगे तो भाई आपको क्या चाहिए, बीकर चाहिए, आपको एक लैब चाहिए, लैब के लिए थोड़ी सी आपको सामने जगह चाहिए, आपको पेट्री प्लेट्स चाहिए, आपको चीज़ें चाहिए, थोड़ा बहुत चिमटी चाहिए आपको पार्ट्स निकालने के लिए। तो ये छोटे मोटे जितने भी आपको ग्लासवेयर चाहिए उन सभी को पहले हम क्या करेंगे, स्टेरिलाइज करेंगे। ये तो हम हमेशा से पढ़ते आए, कोई भी काम करो भाई असेप्टिक कंडीशन में करो, यानी कि वहाँ पर बैक्टीरिया वगैरह ना हो, और उसको स्टेरिलाइज करो, यानी कि वहाँ पर कोई और चीज़ें ना लग पाए। तो बस यही काम हम यहाँ करते हैं कि हम ग्लास वेयर को स्टेरिलाइज कर लेते हैं। अब एक दो बातें जान लेते हैं कैसे करते हैं। पहला ये है कि हम उसको पूरी रात के लिए क्या करते हैं, भिगो कर रख देते हैं अंदर किस चीज़ में, सोडियम डाइक्रोमेट में या फिर सल्फ्यूरिक एसिड में। और जब अगले दिन हम उसको उठेंगे फिर हम क्या करेंगे भाई, उसको धो लेंगे पानी से, साफ पानी से, फिर हम उसको डिस्टिल वाटर से धो लेंगे। तो वो चीज़ हमारी क्या हो जाएगी, स्टेरिलाइज हो जाएगी और इनका असर भी उनका खत्म हो जाएगा। दूसरा हम क्या कर सकते हैं कि हम उन चीज़ों को हॉट एयर ओवन, आपने सुना होगा, हम पहले भी पढ़ चुके हैं थर्ड सेम में, हॉट एयर ओवन हो गए, ऑटोक्लेव, तो इन सब में हम क्या करते हैं उसको रखकर और उसको क्या कर सकते हैं, हम फिर से स्टेरिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हॉट एयर ओवन का यूज़ करेंगे और उसमें हम 120 डिग्री पर करीब आधा से एक घंटे के लिए उस चीज़ों को रख देंगे अपने ग्लास वेयर्स को, और वो हमारे एकदम परफेक्ट स्टेरिलाइज हो जाएंगे। पहला कंडीशन आप समझ गए। दूसरा हमारा आता है preparation and sterilization of explant. अब एक्सप्लांट मैंने आपको बता ही दिया था क्या था कि हम कोई भी जो हमारा मेन प्लांट्स है, पेरेंट प्लांट्स है, जिससे हम नया प्लांट बना रहे हैं, तो उससे हम जो हिस्सा ले रहे हैं जिसके द्वारा हम बनाएंगे वो हिस्से को हम क्या कहते हैं, एक्सप्लांट कहते हैं। हमने आपको पहले बता दिया था, सिंपल है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, वो एक्सप्लांट को हम ले लेंगे, फिर उस एक्सप्लांट को हम क्या करेंगे, अगेन स्टेरिलाइज करेंगे। ऐसा नहीं है कि हमने उसको नहीं किया, हमने उसको क्या करेंगे, हम उसको भी स्टेरिलाइज करेंगे जिससे उसमें भी कोई हमारे बैक्टीरिया ना लगे। तो जैसे हमने यहाँ पत्ती निकाली थी एक लीफ, और वो हमारा क्या था, एक्सप्लांट। तो हम इस लीफ को क्या करेंगे, स्टेरिलाइज करेंगे अच्छे से, जिससे इस पर कोई हमारा बैक्टीरिया ना हो और जो हमारा नया प्लांट बनेगा उसमें भी कोई बैक्टीरिया ना आए। तो ये हमारा क्या कहलाता है, यहाँ पर एक्सप्लांट चीज़ कहलाती है। और इसको हम फर्दर क्या करते हैं, जैसे मान लो ये हमारा प्लांट था, इससे हमने एक सेल निकाला, ये हमारा एक्सप्लांट है, इसको हम क्या करेंगे फिर से उसमें कर लेंगे, मतलब स्टेरिलाइज कर लेंगे, कोई भी कंडीशन हॉट ओवर ऑटोक्लेव किसी में भी। फिर हमारी तीसरी यहाँ पर आती है production of callus from explant. अब कैलस क्या होता है, इस कैलस को आप समझ लो अच्छे से।
क्योंकि कैलस हमारा जो आपको कई जगह अलग से भी पूछ सकते हैं कि कैलस कल्चर क्या होता है, कैलस को हम कैसे करेंगे, या ये पूरा फिनोमेना आपको कैलस के रूप में भी दे देंगे। तो कैलस को इस तरह समझो, हमने आपको जब पढ़ाया था pharmacognosy फर्स्ट यूनिट, तो आपने दो चीज़ें पढ़ी थी, एक क्या था ऑर्गेनाइज्ड ड्रग होते हैं, एक क्या थे हमारे अनऑर्गेनाइज्ड ड्रग होते हैं। ऑर्गेनाइज्ड ड्रग में क्या हो रहा था कि मान लो ये हमारा एक वो लीफ है, तो ऑर्गेनाइज्ड में क्या था कि हम पूरा का पूरा पार्ट ले लेते हैं, ये हमने क्या लिया लीफ। लेकिन अनऑर्गेनाइज्ड में क्या था कि हम इस पार्ट से कोई और चीज़ इसको मतलब एक नया केमिकल सा डेवलप कर लेते हैं इसी पार्ट से, यानी कि हम ये पार्ट खुद नहीं होता लेकिन जो हमारी चीज़ बनती है वो हमारी इसी इसके द्वारा बनाई जाती है। जैसे मान लो हम लीफ को हमने पीस पास के एक पाउडर बना लिया, तो हमारा क्या होगा, ये अनऑर्गेनाइज्ड ड्रग में आ गया। हमने इस लीफ को पानी में डाला, पानी में गर्म किया, तो जो पानी में इसका थोड़ा बहुत रस निकल गया होगा, तो वो रस हमारा क्या होगा इसका, वो हमारा अनऑर्गेनाइज्ड ड्रग हो गया। तो ये चीज़ें जो हमारी अनऑर्गेनाइज्ड वाली होती हैं, यही हमारे एक्चुअल में क्या होता है, कैलस होता है। आप समझते हैं कैसे क्या होता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यहाँ पर कैलस में कि जो हमारा एक्सप्लांट था, जो हमने यहाँ पर निकाल लिया था, उस एक्सप्लांट को हम क्या करते हैं, जो हमारा एक्चुअल में न्यूट्रिशन मीडिया था उसमें हम इसको रख देते हैं। उसके बाद हाँ एक और बात, जो हमारा न्यूट्रिशन मीडिया हम लेने वाले हैं उसको भी हम क्या करते हैं, स्टरलाइज कर लेते हैं पहले ही। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखना, जो कुछ भी आप लोगे उसको आप पहले स्टरलाइज कर लोगे अच्छे से, जिससे में कोई भी बैक्टीरिया ना हो। तो हमने क्या किया यहाँ पर कि जो हमने पार्ट यहाँ पर लिया था, मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। मान लो हमने ये एक्सप्लांट लिया था, तो इसको हम क्या करते हैं, एक न्यूट्रिशनल मीडिया का जो हमारा फ्लास्क है उसमें हम इसे रख देते हैं थोड़ा सा, फिर इसको हम इंक्यूबेटर में रख देते हैं और टेम्परेचर हम सेट कर देते हैं 25 डिग्री सेल्सियस। अब ये 25 डिग्री में थोड़ा सा ऊपर नीचे 1-2 डिग्री ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लगभग हम इसी में रखते हैं इसको। उसके बाद हम इसको यहाँ पर रखने देते हैं और 3 से 8 दिन के अंदर ये हमारा एकदम तैयार हो जाता है, प्रिपेयर हो जाता है, हमारा कैलस प्रिपेयर हो जाता है। तो आप सिंपली समझ सकते हैं कि हमने क्या किया कि जो हमारा मेन पार्ट था एक्चुअल में उसको हमने यहाँ पे रखा और उसको हमने क्या किया, जब हमने लिक्विड न्यूट्रिशन मीडिया में रख दिया, धीरे धीरे वो हमारा इसमें मिल जाएगा, घुल मिल जाएगा और चीज़ें जहाँ डेवलप हो जाएंगी। तो ये जो अब पूरा का पूरा सॉल्यूशन हमारा पूरा बनेगा, ये हमारा एक्चुअल में पूरा क्या होगा, हमारा कैलस होगा। तो बस यहाँ पर यही है production of callus from explant. हमने जो अपना एक्सप्लांट निकाला उससे हमने यहाँ पर क्या किया, अपना कैलस डेवलप कर लिया। अब आता है अब आता है हमारा प्रोलिफरेशन ऑफ कैलस। तो आप इस वर्ड का मतलब समझो, प्रोलिफरेशन, इसका मतलब होता है रैपिड इंक्रीजमेंट, यानी कि किसी चीज में हम क्या करते हैं, कोई चीज बढ़ा दें। जैसे मैं एग्जांपल के लिए बोलूं, आपके पास पाँच सौ छः सौ रुपये थे, आपने वो इन्वेस्ट करके कुछ भी किया और आपकी क्या होगी, प्रोलिफरेशन हो गई। वैसे तो ये हमारा रिप्रोडक्शन या प्लांट्स में यूज करता है, मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। तो वहाँ पर आपके हो जाएंगे, आपके जो पाँच सौ छः सौ रुपये थे वो आपके बढ़ के हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार हो गए, मतलब एकदम आपके रैपिड इंक्रीजमेंट हो गया उन चीज़ों में। तो ये हमारी कहलाती है प्रोलिफरेशन। सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर हमने कैलस को डेवलप कर लिया। अब हम क्या कराते हैं, उस कैलस में भाई वो उससे हमको एक प्लांट बनाना है, तो उसको हम और ज़्यादा थोड़ा सा बढ़ाते हैं और ज़्यादा डेवलप करते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि हम एक और फ्रेश मीडिया लेते हैं। मान लो ये हमने फ्रेश मीडिया लिया और इसमें हम क्या करते हैं, कुछ हार्मोन को डालते हैं।
अब आपको याद हो हमने सेकंड यूनिट में ही बताया था प्लांट ग्रोथ हार्मोन। तो ये हार्मोन क्या करता है, किसी भी प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो जो हमारा ये वाला न्यूट्रिशन मीडिया है इसमें हम हार्मोन वगैरह डाल देते हैं। अब हम क्या करते हैं कि जो हमने कैलस वहाँ बनाया था उस कैलस को हम इसके अंदर डाल देंगे। अब यहाँ पर हार्मोन है और पहले से उसको जो न्यूट्रिशन मीडिया था वो मिला हुआ था, तो यहाँ पर वो जो हमारा प्लांट्स होगा वो और अच्छी तरह से हमारा ग्रोथ करने लगता है और रैपिड ग्रोथ करता है। तो यही चीज़ हमारी कहलाती है प्रोलीफेरेशन, कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा कैलस है एक्चुअल में उसकी हम और ज़्यादा ग्रोथ करा देते हैं। सिंपल सी बात है, वो हार्मोन उसमें डाल के जो हार्मोन हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए हेल्पफुल होते हैं। फिर यहाँ पर आता है प्रोलीफेरेशन मीडियम। तो ये हमारा वो मीडिया है, जैसे ये जो आपको मीडिया दिख रहा हो ना, यानी कि ये वो मीडिया होता है जिसमें हम क्या करते हैं, अपनी प्रोलीफेरेशन कराते हैं। सिंपल समझ गए। अब हमारा पांचवा स्टेप आता है इंपॉर्टेंट, वो आता है हमारा सब कल्चरिंग ऑफ कैलस। अब सब कल्चरिंग वर्ड से आप याद हो तो जैसे हमारा कोई कल्चर होता है उसको हम बार बार अगर चेंज करें, उसका मीडियम चेंज करें तो हमारी सब कल्चरिंग कहलाती है। तो वही चीज़ है कि मान लो हमारा जो यहाँ पर प्रोलीफेरेशन कराने के बाद हमने यहाँ पर अपना जो है कंपाउंड यहाँ पर रख लिया कैलस। अब हम क्या करेंगे, इसको हम अगेन एक नए उसमें डालेंगे, फिर थोड़ी देर हम इसमें रखें, फिर इसको अगेन हम एक और नए में डालेंगे, एक दो हफ्ते रखे या कुछ दिन रखने के बाद हम इसको अगेन एक और उसमें डाल देंगे मीडिया में न्यूट्रिशन। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, उसका एक तरह से समझो कि खाना बदल रहे हैं या जगह बदल रहे हैं, या हम ये समझ लो जैसे हम घर में रहते हैं तो रोज़ रोज़ हम झाड़ू लगा के साफ करते रहते हैं ना, वही सिस्टम है यहाँ पर कि हम क्या करते हैं, जो हमारा कैलस है उसका हम या न्यूट्रिशन मीडिया जो है उसको चेंज करते रहते हैं कुछ कुछ हफ्ते बाद। इसकी वजह से क्या होता है कि उसकी जो बायोअवेलेबिलिटी सॉरी बायोलिटी है और यानी कि उसका जो अच्छा होना है, नेचर है और जो उसकी क्वालिटी है वो क्या रहती है, एकदम बरकरार रहती है। ठीक है, तो ये हमारा होता है सब कल्चरिंग का एकदम मतलब। फिर हमारे यहाँ पे आता है सस्पेंशन कल्चर। तो अब यहाँ पे दो चीज़ें हमारी एक तरह समझो डिवाइड हो गई। सब कल्चर में हमारा यहाँ पर बन गया, जो आपको ये दिख रहा होगा तीनों बीकर में करने के बाद हमारा अच्छा था एक बन गया सैंपल। अब एक होता है सस्पेंशन कल्चर। यहाँ पर क्या होता है, आपको अगर वो चीज़ स्टोर करके रखनी है, आप उसका आगे यूज़ कर सकते हो और ज़्यादा यूज़ कर सकते हो, तो वो हमारी होगी सस्पेंशन कल्चर की। यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो हमारा ये बन गया उसको हम यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं एक पूरा लिक्विड मीडियम में, और उसमें हम क्या करते हैं उसको एजिटेट भी करते रहते हैं, उसका रोड राउंड राउंड चीज़ें घुमाते रहते हैं, जिससे वो हमारा क्या हो मिक्स ना हो और वो हमारा क्या रहे एकदम सेफ रहेगा, बरकरार रहेगा आगे के लिए। तो ये हमारा सस्पेंशन कल्चर बन गया। लेकिन एक चीज़ हमारी क्या आती है कि जैसे ही हमारी सब कल्चरिंग हो जाती है उसके बाद हम उस कैलस को ग्रो करने के लिए छोड़ देते हैं और वो हमारा कैलस ग्रो होकर एक प्लांट डेवलप करता है, और इस टर्म को हम यहाँ बोलते हैं rooting and hardening of plants. ठीक है, ये चीज़ को अभी मैं यहाँ बता दूंगा। उसके बाद हमारा यहाँ आता है कि उसको हम फिर ग्रीन हाउस में ट्रांसफर कर देते हैं और वहाँ से वो हमारा एक नया प्लांट डेवलप हो जाता है। चलिए डायग्राम के अंदर छोटा समझते हैं। मान लो ये हमारा क्या है, पूरा का पूरा मेन चीज़ था, इसको हमने यहाँ से थोड़ी सी एक्सप्लांट लिया, ये हमने इसका रूट स्टेम ले ली, मान लो स्टेम ले ली हमने इसकी थोड़ी सी, ये हमारे एक्सप्लांट हो गया। यहाँ हमारे ये ग्लास वेयर है, दोनों को हम क्या करेंगे, स्टरलाइज करेंगे अच्छे से। उसके बाद हम क्या करते हैं कि जो हमारा स्टेम था, जो हमारे ये एक्सप्लांट है, इसको हम क्या करेंगे, अपना जो न्यूट्रिशन मीडियम था उसमें हम इसको डाल देते हैं। उसको डालने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर उसकी धीरे धीरे हम क्या करते हैं, उसकी कैलस में फॉर्मेशन हो जाती है। इंक्यूबेटर में करने के बाद जो मैंने आपको बताया था, इंक्यूबेटर में रख देते हैं, ये सारे करने के बाद वो एक कैलस में फॉर्म हो जाता है। तो ये हमारा हो गया प्रोडक्शन ऑफ कैलस। यहाँ के बाद इसको हम क्या करते हैं, इसकी प्रोलिफरेशन कराते हैं, इसको और ज़्यादा थोड़ा सा डेवलप कराते हैं। उसके बाद हम इसकी कराते हैं सब कल्चरिंग, हम इसमें डालेंगे पहले, फिर इसके हम फ्रेश मीडिया डालते रहते हैं, लिक्विड में हम जो इसका न्यूट्रिशन मीडिया है इसको हम चेंज करते रहते हैं। उसके बाद सब कल्चर के बाद इसमें क्या हो जाता है, यहाँ पर ये चीज़ें इसकी डेवलप होने लगती हैं, यानी कि जो इसमें कैलस पड़ा था वो धीरे धीरे प्लांट का रूप लेने लगता है धीरे धीरे। और उसके बाद वो हमारा कुछ इस तरह का आपको दिखेगा, यानी कि ये ऊपर का हिस्सा हमारा प्लेनेट कहला रहा है, नीचे का हमारा रूट कहला रहा है, और ये हमारे थोड़े से हार्ड हो जाएंगे। यहाँ समझो कि मुलायम है, एक बच्चा सा है छोटा सा, वो मुलायम है, धीरे धीरे इसकी ये चीज़ें दोनों क्या होने लगी, हार्ड होने लगी। और उसके बाद ये धीरे धीरे हमारा क्या है, प्लांट के रूप में इस तरह डेवलप हो जाएगा। और इसको फिर हम क्या करेंगे, ग्रीन हाउस में कहीं डेवलप कर देंगे, कहीं रख देंगे, पॉलीथीन वगैरह लगाए, थोड़ा बचा के फिर हम इसको चाहें तो बाद में जैसे हमारे ये गमले में लगा था, मिट्टी में लगा था, फील्ड में लगा था, उस तरह हम इसको अगेन फील्ड वगैरह में लगा के इसको बरकरार रख सकते हैं। तो ये हमारा पूरा फिनोमेना था कि किस तरह से हम जो है पीटी से अपना plant tissue culture बनाते हैं। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कैसे हमारा क्या होता है सारा कुछ। अब जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम क्या समझने वाले हैं टाइप्स ऑफ कल्चर के बारे में, और जो यहाँ पर हम ये न्यूट्रिशन मीडिया यूज़ कर रहे थे इसको उगाने के लिए, तो ये हमारे न्यूट्रिशन मीडिया एक्चुअल में है क्या, किस किस से मिलकर बना है, तो ये सारी चीज़ें दो बातों में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। बाकी इसके नोट्स वगैरह आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए friends thank you, take care and आप सब लोग अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। Bye bye friends.